इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करेंगे उसका नाम है Aleve. बायर्स की ये प्रोडक्ट है और इसके अंदर जो ड्रग आती है naproxen sodium, सोडियम उसका सॉल्ट होता है। ये टैबलेट्स हैं और इसकी जो Dose है that is 220 milligrams, जो कि सबसे लोवेस्ट Dose है। इसकी इन हाई डोजेज में 250, 275, 375, 500 और 550 मिलीग्राम्स तक भी अवेलेबल है। अच्छा, एक पैकिंग में आपको 24 टैबलेट्स मिलती हैं और अगर आप देखें इसके ऊपर एनसेड लिखा हुआ है ब्रैकेट्स में। एनसेड का मतलब होता है non steroidal anti inflammatory drugs. क्या मतलब कि ये ड्रग्स आपके जिस्म में जाके अगर कहीं पे सूजन हुई है उस सूजन को ख़त्म कर देते हैं और जो दर्द उठ रहा था उस सूजन की वजह से वो भी ख़त्म हो जाता है। अब देखें, एक बात सुनिए, अगर आपके जिस्म में कहीं पे सूजन है, आपको दर्द उठ रहा है, तो बेहतर यह है कि अपने डॉक्टर के पास जाएं और उससे मशवरा करें और अपना चेकअप करवाएं कि आपको सूजन हुई थी उसकी कोई ना कोई वजह होगी। सिर्फ दर्द ख़त्म कर देना, सूजन को ख़त्म कर देना इलाज नहीं होता। बहरहाल जो आपके पास ये टैबलेट्स हैं स्पेसिफिकली सबसे पहले पेन में यूज़ होती हैं। 500 मिलीग्राम की Dose अगर आप लें तो एक दिन में एक टैबलेट या सुबह शाम दो टैबलेट्स। 220 मिलीग्राम की क्योंकि एक लो Dose है तो दिन में 3 से 4 टैबलेट्स आप ले सकते हो। इसके अलावा और बीमारियां आती हैं जिस तरह के rheumatoid arthritis, osteoarthritis, ankylosing spondylitis. ये तीन जो बीमारियां हैं ये हड्डियों और जोड़ों की बीमारियां होती हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आपके हड्डियों और जोड़ों में दर्द उठता है जिसको आर्थराइटिस कहते हैं, या जो एनकाइलोजिंग स्पॉन्डाइलाइटिस है ये स्पेसिफिकली जो रीढ़ की हड्डी होती है उसमें कभी-कभी दर्द उठता है, वो आपस में फ्यूज़ हो जाती हैं तो चलने फिरने में, उठने बैठने में बहुत तकलीफ होती है। क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा तकलीफ है तो 500 से 1000 मिलीग्राम्स तक ही आप दिन में एक टैबलेट्स ले सकते हो। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम होती है जिसको गाउट कहते हैं। क्या होता है कि जो यूरिक एसिड है आपकी बॉडी का, कभी-कभी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और फिर वो जोड़ों में जाके क्रिस्टल्स बना देता है और उसकी वजह से जोड़ों में सूजन हो जाती है और सुइयां चुभ रही होती हैं, उसको गाउट कहते हैं। क्योंकि ये दर्द भी थोड़ा ज़्यादा है तो तकरीबन एक दिन में 750 मिलीग्राम तक की Dose आप इस्तेमाल कर सकते हो। ख़वातीन के लिए डिसमेनोरिया में भी वो इस ड्रग का इस्तेमाल कर सकते हैं, दिन में 2 से 3 बार टैबलेट्स ले सकते हैं या हाई Dose में दिन में 2 बार आप ये टैबलेट ले सकते हो। अच्छा, कुछ लोगों की जो शिकायत है, कुछ side effects जो लोग बताते हैं कि टैबलेट लेने से उनके पेट में दर्द हो गया है, कॉन्स्टिपेशन हो गई है, सर चकराने लगता है, उल्टियाँ होती है, मतली होती है, दिल जल रहा है, वो सारी बातें एक साइड पे, लेकिन कभी-कभी पेट में ब्लीडिंग भी हो सकती है, हार्ट की प्रॉब्लम से तो इस्तेमाल नहीं करनी होती है। ये कुछ सीरियस एडवर्स इफेक्ट भी हैं जो आपने देखना होगा। वार्निंग के तौर पे ये बात याद रखें कि अगर पहले ही आपको कभी अल्सर हो चुका है, पेट में कहीं ज़ख्म पहले बन चुका है, तो कतईयन इस ड्रग का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर पहले से आपको हार्ट की प्रॉब्लम है, कोई ब्लड प्रेशर बढ़ गया या कभी हार्ट अटैक हुआ हो, कभी एंजाइना हुआ हो, तो कतईयन इस ड्रग का इस्तेमाल नहीं करेंगे, अपने डॉक्टर से मशवरा करेंगे। और pregnancy के दौरान भी खुद से कोई मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि अपने गायनाकोलॉजिस्ट से मशवरा करते हैं और गायनाकोलॉजिस्ट के मशवरे के मुताबिक ही किसी ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। साथ ही चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।